हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT। और जैसे कि आप सबको पता है कि अभी हम लोग हमारी JEE Mains 2020 rank booster question series पढ़ रहे हैं और हमारा अभी थर्ड चैप्टर चल रहा है, that is trigonometry. ठीक है, हर रोज़ साढ़े छः बजे हमारी वीडियो आ जाती है। ठीक है, लेकिन आज पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम मैं थोड़ा लेट वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, थोड़ा मुझे काम आ गया था। ठीक है, थोड़ी सी I know कि लेट वीडियो आ रही है, कल से ऐसा नहीं होगा, कल से डेफिनेटली अब तक जैसे वीडियो हर रोज़ टाइम पे आई है ऐसे साढ़े छः बजे आती रहेगी। ठीक है, तो विदाउट वेस्टिंग अ टाइम आज का हमारा पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है ये वाला, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन, JEE Advance 2013 में आया हुआ। ठीक है, आ, दो तीन कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे हम टच करेंगे। ठीक है, तो आप सबको मजा आएगा। ठीक है, देखिए क्या बोला गया है, the number of points in minus infinity to infinity that is R. ठीक है, रियल नंबर सेट पूरा दे दिया, for which x square minus x sine x minus cos x is equal to zero, ये पूछा गया है हमें। ठीक है, ओके, उसका मतलब क्या है कि आ, ये ये जो फंक्शन है पूरा वो जीरो होगा कौन सी आ, कितनी नंबर ऑफ वैल्यूज के लिए। ठीक है, तो अब देखो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन है। ठीक है, तो जब इस तरह की सिचुएशन आती है, कॉम्प्लिकेटेड फंक्शन आता है, तब हम ट्राई करते हैं देखना कि फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। ठीक है, तो अगर मुझे पता चल जाए कि लेट्स टेक एन एग्जांपल कि इस तरह से कोई फंक्शन है कि जो यहाँ पे ऐसे इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पे ऐसे डिक्रीज हो रहा है, अगर मुझे ऐसा पता चल गया तो I can इसमें से मैं कंक्लूड कर सकता हूँ, I can conclude that कि ये एक पॉइंट पे एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, तो मतलब कि आ, इसका एक रूट तो निकलेगा ही निकलेगा। ठीक है, फिर इस तरह से मुझे पता चल जाए कि यहाँ से ये पॉजिटिव है और फिर यहाँ से ये जीरो से नेगेटिव आ रहा है, तो ये दो पॉइंट पे टच कर रहा है, इस तरह से मुझे पता चलेगा। स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का यही फायदा है। ठीक है, हमें एक आइडिया लग जाता है कि भैया ये आ, क्या हो रहा है इसमें और कौन सी वैल्यूज यहाँ पे बन सकती है। ठीक है, तो अब देखते हैं कि क्वेश्चन आगे वाला हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन है और मैं आपको आ, ध्यान से समझाता हूँ कि हम क्या करेंगे। Strictly increasing strictly decreasing check करने के लिए हमारे हमको करना पड़ता है Differentiation. तो what I will do is, ये एफ ऑफ एक्स मुझे दिया है इन लोगों ने, x square minus x sine x minus cos x, ठीक है, ये मुझे दिया है, तो इसका एफ डैश ऑफ एक्स मैं लेता हूँ। तो एफ डैश ऑफ एक्स क्या मिलेगा बताओ मुझे, टू एक्स माइनस ये हो जाएगा यहाँ पे एक्स साइन एक्स का Differentiation कॉस एक्स और प्लस लिखने के बाद sine sine x constant cos x का एक्स का Differentiation one, product rule apply किया, ठीक है, माइनस लिखने के बाद कॉस का Differentiation क्या होगा आप मुझे बताओ, minus sine, okay no problem. ये हो गया two x minus x cos x minus sine x और ये प्लस साइन एक्स, ठीक है। इन दोनों ने एक दूसरे को मार दिया तो यहाँ आ गया एक्स कॉमन, तो अंदर बचा टू माइनस कॉस एक्स, ठीक है, no problem, no problem at all. ये मुझे क्या मिला, एफ डैश ऑफ एक्स। बहुत ध्यान से समझना है यहाँ पे, ठीक है, इसको मैं नए पेज में लेके लिखता हूँ तो ध्यान से समझ में आएगा। F dash of x is equal to आ गया है x into two minus cos x, ठीक है। अब मुझे बोला है interval minus infinity to infinity, मतलब आर इंटरवल है, ठीक है। अब उसमें आर इंटरवल में ये जो वैल्यू है कॉस एक्स की, वो तो सबको पता है कि वो हमेशा रहेगी between minus one to one, ठीक है। अगर ये माइनस वन टू वन है तो यहाँ क्लियरली दिख रहा है two minus minus one to one, तो ये वैल्यू जो पूरा रहेगा, ये वैल्यू जो रहेगा वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो ही रहेगा, ठीक है। ये हमेशा ग्रेटर देन जीरो रहेगा। I will say कि यहाँ पे वन हो रहा है मैक्सिमम, तो यहाँ पे वन, तो ये ग्रेटर देन वन ही रहेगा, ठीक है। तो मतलब ये वैल्यू तो हमेशा पॉजिटिव ही रहनी है, ओके। तो मतलब कि एफ डैश ऑफ एक्स जो है वो पूरा मेरा डिपेंडेंट हो गया किस पे, एक्स वैल्यू पे, ठीक है। जो मेरी एक्स वैल्यू होगी उस पर मेरा एफ डैश ऑफ एक्स हो गया। अब आप मुझे बताओ कि अगर मैं नेगेटिव वैल्यू लेता हूं, that is minus infinity to zero, तो एफ डैश ऑफ एक्स क्या होगा, तो एफ डैश ऑफ एक्स हो जाएगा नेगेटिव, ठीक है। तो एफ डैश ऑफ एक्स क्या हो जाएगा मुझे बताओ, एफ डैश ऑफ एक्स हो जाएगा नेगेटिव। That means कि माइनस इन्फिनिटी टू जीरो में है वो डिक्रीजिंग फंक्शन। कैसा फंक्शन है, डिक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है, ओके। और अभी अगर मैं लेता हूं जीरो टू इन्फिनिटी, मतलब एक्स की वैल्यू पॉजिटिव लेता हूं, मेरे पास दो ही ऑप्शन होता है पॉजिटिव नेगेटिव, तो एफ डैश ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, क्योंकि एक्स पॉजिटिव ही है तो हमेशा पॉजिटिव ही रहना है, तो ये हो जाएगा इंक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है। तो मुझे एक चीज यहाँ पे पता चल गई कि आ, ये माइनस इन्फिनिटी टू जीरो में इंक्रीजिंग फंक्शन है आ, और माइनस इन्फिनिटी टू जीरो में डिक्रीजिंग फंक्शन है और जीरो टू इन्फिनिटी में इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। ये एक चीज मुझे यहाँ से क्लियर हो गई है, नो प्रॉब्लम। अभी एक और चीज देखते हैं कि आ, हमें ये भी पता है कि फंक्शन हमें जो दिया है वो है x square minus x sine x minus cos x, ठीक है। अब देखो अगर आ, मैं इन्फिनिटी तक चेक करूँ, limit x tends to infinity, क्योंकि हमें वही बताया गया है, ठीक है, एंड Limits वही है, तो एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी क्या हो जाएगा आप बताओ, एफ ऑफ एक्स, यहाँ पे इन्फिनिटी पुट करने पे इन्फिनिटी आएगा क्योंकि इन्फिनिटी का स्क्वायर है, माइनस कुछ भी करो इन्फिनिटी आएगा। इसी तरह से Limit एक्स टेंड्स टू अगर माइनस इन्फिनिटी भी होगा तो भी आंसर क्या आएगा, इन्फिनिटी ही आएगा। कैसे, क्योंकि एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पे तो इन्फिनिटी का स्क्वायर ही आएगा, तो ये वैल्यू जो होगी ना ये हमेशा पॉजिटिव ही आनी है, तो ये माइनस इन्फिनिटी में भी इन्फिनिटी आएगा, प्लस इन्फिनिटी में भी इन्फिनिटी आएगा, ठीक है। और अगर मैं जीरो रखता हूँ तो जीरो रखने पे क्या आएगी वैल्यू, जीरो रखने पे वैल्यू आएगी माइनस वन, ठीक है। ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, कॉस जीरो हो जाएगा माइनस वन, तो जीरो रखने पे वैल्यू आएगी मेरी माइनस वन, ठीक है। तो अब थोड़ा सा यहाँ से दिमाग लगाओ, जितना हमने करना था वो हमें कर लिया। अब देखो यहाँ से मुझे पता चल रहा है कि अगर एक्स की वैल्यू जीरो होती है, मतलब यहाँ पे, तो वाई होगा माइनस वन, तो मतलब यहाँ पे होगा कुछ।
यहाँ पे होगी, x की वैल्यू जीरो तो y minus one यहाँ पे होगा, ठीक है। ये एक मुझे पता है। फिर मुझे बोला गया कि जीरो टू इन्फिनिटी में वो क्या है, इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। तो इंक्रीजिंग फंक्शन होगा तो वो आ, कुछ इस हिसाब से आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है। और बोला है कि जीरो टू माइनस इन्फिनिटी में वो क्या है, डिक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। तो वो डिक्रीजिंग फंक्शन है तो इस हिसाब से कुछ डिक्रीज होता जाएगा। लेकिन एक और चीज बोली गई है यहाँ पे कि आ, वो जो दोनों वैल्यू हो आ, है माइनस इन्फिनिटी को भी टच करेगा वो, तो भी वो पॉजिटिव में ही जाएगा, ठीक है। वो क्या आ जाएगा, पॉजिटिव में ही जाएगा। I hope सबको ये समझ आ रहा होगा। यहाँ पे अगर वो माइनस को भी जा रहा है, टेंस टू माइनस हो रहा है, तब भी वो हमारा आंसर जो आ रहा है फाइनल वो इन्फिनिटी को ही टच कर रहा है, ठीक है। तो ग्राफ हमेशा पॉजिटिव साइड करने का, टच करने का ट्राई करेगा। तो मतलब कि वो एक बार थोड़ा नीचे जाएगा, डिक्रीजिंग है इसलिए, और फिर से वो नेगेटिव साइड में वैल्यू लेगा, ठीक है। तो अल्टीमेटली यहाँ पे इस तरह का ग्राफ बनेगा। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि ये यहाँ पे दो पॉइंट पे टच कर रहा है, देखो, ठीक है। कैसे मैंने पता लगाया, मुझे एक चीज पता चली कि जीरो टू इन्फिनिटी में ये कैसा है, जीरो टू इन्फिनिटी में ये, ये है पॉजिटिव फंक्शन, उसके बाद है ये वो डिक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है। यहाँ पे ये इंक्रीजिंग है, यहाँ पे माइनस में फॉर नेगेटिव एक्स वैल्यू वो डिक्रीजिंग है, ठीक है। और एक और चीज मुझे यहाँ पे पता चली कि जीरो पे है वो माइनस वन, ठीक है, एक्स जीरो पर रखने पे माइनस वन है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पॉइंट किया है। फिर अगर वो माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, मतलब नेगेटिव साइड में भी अप्रोच कर रहा है, तो उसकी वैल्यू पॉजिटिव इन्फिनिटी में आ रही है। तो अगर डिक्रीजिंग है तो एक बार यहाँ जाएगा, क्रॉस करेगा, ठीक है, डिक्रीजिंग है तो एक बार क्रॉस करेगा, लेकिन माइनस जाते जाते वो फिर से आ, क्या बोल रहे हैं कि वो पॉजिटिव में जाएगा, क्योंकि माइनस इन्फिनिटी की वैल्यू पॉजिटिव इन्फिनिटी को अप्रोच कर रही है, तो एक बार वो फिर से ऊपर उठेगा, तो मतलब कि वो दो पॉइंट पे टच करेगा ही करेगा, ठीक है, दो पॉइंट पे टच कर रहा है, तो उसका मतलब ये हुआ कि वो दो पॉइंट पे टच कर रहा है एक्स एक्सिस को, मतलब कि आ, उसके दो रूट मिलेंगे, मतलब c is equal to two, that is my correct answer. I know थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है, ठीक है, आपको समझाने के लिए। यहाँ पे हमें फंडा क्या सीखने को मिला है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। फंडा हमें ये सीखने को मिला है कि इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के लिए हमें f dash of x find करना होता है, पहली चीज तो ये सबको पता है, जिसने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पढ़ा होगा उनको ये पता होगा। दूसरी चीज हमें यहाँ पे ये सीखने को मिली कि भैया अगर आ, हमने डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग फाइंड किया, अगर डिक्रीजिंग आ रहा है फंक्शन, इंक्रीजिंग आ रहा है, अगर हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस हिसाब से हमें मिलेगा कि ये इंक्रीजिंग जा रहा है, डिक्रीजिंग आ रहा है। फिर हमने लिमिट एंड पॉइंट्स की लिमिट चेक की, तो दोनों Limits सेम ही आ रही है एंड पॉइंट्स की, मतलब कि दोनों एंड पॉइंट्स यहाँ पे पॉजिटिव इन्फिनिटी और यहाँ नेगेटिव इन्फिनिटी, दोनों के लिए वो एक ही पॉजिटिव वाई एक्सिस को, मतलब पॉजिटिव ये ये वाई है, ठीक है, वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, तो पॉजिटिव इन्फिनिटी को ही जा रहा है वो, ठीक है। तो उसका मतलब है कि ये डिक्रीजिंग तो है ही, तो एक बार नीचे आएगा, लेकिन वो अल्टीमेटली उसको कैसे जाना है, ऊपर तो जाना ही है, तो वो फिर से यहाँ पे क्रॉस करेगा ही, मतलब दो बार वो टच करेगा। और अगर दो बार वो टच कर रहा है एक्स एक्सिस को, मतलब कि उसके दो रूट मिलेंगे, एक्स एक्सिस को जितनी बार टच करता है उतने रूट मिलते हैं, तो इसके लिए उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा टू। I hope ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था, लेकिन हाँ इजी क्वेश्चन मैं चाहता तो मैं ले लेता, लेकिन अच्छे क्वेश्चन लिए मैंने क्योंकि आपको समझ में आया, ठीक है, कि किस हिसाब से हमें सोचना है, किस हिसाब से सॉल्व करना है, ठीक है। अगर आप कोई बंदा ऐसा सोचेगा कि मैं इसको ये मुझे इक्वेशन दे दिया, इसको सॉल्व करने बैठूं, तो इसको सॉल्व करने में आपको पूरा रात चला जाएगा, लेकिन आपको पता नहीं चलेगा। कॉम्प्लिकेटेड जब एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा कि जब ऐसे कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशंस आते हैं तब हमारे पास एक ही ऑप्शन होता है, इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग चेक करना। अगर हमने इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग चेक कर लिया तो हम आसानी से पता लगा सकते हैं कि उसके कितने रूट्स निकलने वाले हैं, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन में सबको समझ में आया होगा, ठीक है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं हम लोग। नेक्स्ट वीडियो में मैं दो क्वेश्चन और करवाने वाला हूँ अच्छे वाले, और उसके बाद हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। मैं एक सबको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि सब लोग अच्छे से फॉलो नहीं कर रहे, अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आप एकदम सिंसियरली फॉलो करो। आ, कोई भी डाउट हो तो Comment करो यार, Comment मुझे आ नहीं रही है, मैंने आपको ईमेल एड्रेस दिया हुआ है अपना, फिर से मैं बता दे रहा हूँ, road to I I T twelve at the rate Gmail dot com, ठीक है। ईमेल एड्रेस भी सबको पता है, तो ईमेल कर दिया करो कोई भी डाउट हो। आ, एक दो बच्चों ने ईमेल भेजा हुआ है ऑलरेडी, मैंने मैंने उन पर क्वेश्चन बना दिए थे, ठीक है। आपको जो भी डाउट हो, आपको कोई सपोज कि ये क्वेश्चन भी पसंद नहीं आया हो या फिर ये क्वेश्चन में डाउट हो तो आप मुझे Comment करो, ठीक है। मुझे लग रहा है कि मैं मेरा हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, लेकिन मुझे वो कैसे पता चलेगा कि आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, कि आप Like करोगे या आप Comment करके बताओगे हाँ सर समझ में आ रहा है, हाँ सर समझ में नहीं आ रहा है। आप एक बार बोल के देखो कि सर समझ में नहीं आ रहा है, मैं नेक्स्ट लेक्चर में फिर से समझा दूंगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन है कि सर ये क्वेश्चन समझा दो तो मैं वो क्वेश्चन भी समझा दूंगा, ठीक है। तो यही टू वे प्रोसेस होता है ये, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.